Hindi Sahitya संपूर्ण घटना चक्र quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरे चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हम कर रहे हैं हिंदी Net जे आर एफ परीक्षा चयनित विषय आधारित प्रश्न जून दो हज़ार नौ से जुलाई दो हज़ार अठारह तक के प्रश्न पत्र। दोस्तों, हम करेंगे जून दो हज़ार तेरह का द्वितीय प्रश्न पत्र। तो चलिए देखते हैं प्रश्न। गौर करेंगे दोस्तों, प्रश्न है what people के लेखक कौन है? तो ध्यान रहे रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर की रचना है what people. अगला प्रश्न, समांतर कहानी के पुरस्कर्ता कौन है? तो ध्यान रहे कमलेश्वर जी। कमलेश्वर जी समांतर कहानी के पुरस्कर्ता हैं। अगला प्रश्न, शेष यात्रा की लेखिका कौन है? तो उषा प्रियंवदा। उषा प्रियंवदा की रचना है शेष यात्रा। अगला प्रश्न है, Hindi sahitya के प्रथम इतिहासकार कौन है? गार्सा दा तासी। गार्सा दा तासी ने फ्रेंच भाषा में Hindi sahitya का सर्वप्रथम इतिहास लिखा। अगला प्रश्न है, कुमारपाल प्रतिबोध, इसके रचनाकार कौन है? सोमप्रभ सूरी। ठीक है, सोम प्रभु सूरी की रचना है कुमारपाल प्रतिबोध। ठीक, अगला प्रश्न है, अजय की डायरी, एक साहित्यिक की डायरी, जयवर्धन तथा पहला गिरमिटिया, इन रचनाओं में से उपन्यास नहीं है। तो कौन सा उपन्यास नहीं है? ठीक, एक साहित्यिक की डायरी यह उपन्यास नहीं है। ठीक है, क्या है फिर? निबंध संग्रह है। किसका? मुक्तिबोध का। ठीक है, एक साहित्यिक की डायरी निबंध संग्रह है मुक्तिबोध का, ध्यान रखें। इसके अलावा अजय की डायरी, जयवर्धन और पहला गिरमिटिया, ये सभी क्या हैं? उपन्यास हैं। पहला गिरमिटिया जिसके रचनाकार हैं गिरिराज किशोर, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, शंकराचार्य, रामानुज आचार्य, वल्लभाचार्य तथा मधवा आचार्य, इनमें से वैष्णव भक्ति के आचार्य कौन से नहीं है? तो ध्यान रहे शंकराचार्य। शंकराचार्य वैष्णव भक्ति के आचार्य नहीं है। ठीक है, ध्यान रखें।
फिर है रामानुज आचार्य, ठीक है, फिर है वल्लभ आचार्य और मध्वाचार्य, ये सभी वैष्णव भक्ति के आचार्य हैं, जबकि शंकराचार्य नहीं है। ठीक, अगला प्रश्न है राम नारायण मिश्र, श्याम सुंदर दास जी, रामचंद्र शुक्ल तथा ठाकुर शिव शिव कुमार सिंह, इनमें से नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक कौन नहीं है? तो ध्यान रहे रामचंद्र शुक्ल जी। रामचंद्र शुक्ल नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक नहीं है। इनके अलावा राम नारायण मिश्र, श्याम सुंदर दास, रामचंद्र सॉरी ठाकुर शिव कुमार सिंह, ये तीनों की तीनों नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक हैं। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ज़्यादा रिपीट होता है। ठीक, तो इसको अगर याद करना है, इन तीनों को नाम नामों को याद करना है तो आप क्या करें, ऐसे याद कर लें, राम श्याम शिव, राम श्याम शिव। ठीक है, ट्रिक बना लें, तीनों भगवान एक साथ, राम श्याम शिव। ठीक है, तो ऐसे याद करेंगे आप दोस्तों। ध्यान दें, अगला प्रश्न है, जागनिक की रचना कौन सी कही जाती है? तो परमाल रासो, परमाल रासो या आलय खंड। ठीक है, परमाल रासो या आलय खंड, तो आलय खंड परमाल रासो का ही एक भाग है। ठीक, ध्यान रखेंगे, जागनिक की रचना है परमाल रासो या आलय खंड। ध्यान दे दोस्तों नोट पर, एक नोट है, Ugc द्वारा पूछे गए इस प्रश्न में परमाल रासो तथा आलय खंड दोनों दिया गया था। ठीक है, जबकि परमाल रासो का ही दूसरा नाम क्या है? आलय खंड है। ठीक है, आलय खंड है। अतः Ugc ने विकल्प में दो उत्तर यानी बी एंड डी दोनों ही सही माने हैं, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न है, झोपड़ी से राजभवन तक, झोपड़ी से राजभवन तक इसके लेखक कौन है? तो माता प्रसाद गुप्त जी। माता प्रसाद गुप्त की रचना है झोपड़ी से राजभवन तक। अगला प्रश्न है, भारत भूषण अग्रवाल, भवानी प्रसाद मिश्र, प्रभाकर माचवे तथा गिरिजा कुमार माथुर, इनमें से तार सप्तक के कवि कौन से नहीं है? तो ध्यान रहे भवानी प्रसाद मिश्र, भवानी प्रसाद मिश्र जी द्वितीय तार सप्तक के कवि हैं, ना कि तार सप्तक के। ठीक है, तो तीन तीन या चार सप्तक आए थे। ठीक है, प्रवर्तक थे इसके कौन? अज्ञेय। तो याद रखेंगे। ठीक, एक उन्नीस सौ तैतालीस यानी नाइनटीन फोर्टी थ्री, फिर उन्नीस सौ इक्यावन, फिर उन्नीस सौ सत्तावन या चौवन, ठीक है। तो आप ऐसे समय देख लें इसका, ठीक है। पहला सप्तक ही सबसे ज़्यादा पूछा जाता है या दूसरा, ठीक। और इसके रचनाकारों को जरूर कर लें और इसमें जो महिला रचनाकार हैं, ठीक है, उन पर ज़्यादा ध्यान दें, ठीक। आप मेरे घटना चक्र के वीडियो देख सकते हैं, उसमें भी बताया है मैंने। और अगर आपके पास समय हो तो ध्यान दें, जो Aadhunik kaal Raambaan Sankalan के वीडियो हैं उसमें भी देख सकते हैं, ठीक है। तो जरा देखते हैं अगला प्रश्न, एक हथौड़ा वाला घर में और हुआ, एक हथौड़ा वाला घर में और हुआ, यह पंक्ति किसकी है? तो केदारनाथ अग्रवाल की। केदारनाथ अग्रवाल जी की पंक्ति है एक हथौड़ा वाला घर में और हुआ, ठीक। अगला प्रश्न है प्रयोगवाद, प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा, बैठे ठाले का धंधा किसने कहा है? तो नंद दुलारे वाजपेयी जी ने, नंद दुलारे वाजपेयी जी ने प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा कहा है। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, अगले जन्म मोही बिटिया ना कीजो, अगले जन्म मोही बिटिया ना कीजो, इसकी लेखिका कौन है? तो ध्यान रहे उर्दू लेखिका करत, करतुल एन हैदर, ठीक है, कुर्तुल कुर्तल एन हैदर, ठीक। तो मैंने ये रचना पर बड़ा डाउट हो रहा था मुझे भी, ठीक, कि इसके रचनाकार कौन माने जाएं, क्योंकि एक ही नाम की दो रचनाएं थी, ठीक। तो महत्वपूर्ण पुस्तकें एवं रचनाकार वाली वीडियो है, उसमें देखें आप, मैंने दोनों पुस्तकों के रचनाकारों के नाम बताए हैं, दोनों अलग अलग, ठीक। तो क्योंकि Ugc ने करतुल एन हैदर या कुर्तुल एन हैदर, ठीक है, दोनों तरह से नाम लिखा हुआ है ये, ठीक, इन्हें माना है तो आप इन्हीं को ही मान करके चलेंगे, ठीक। अगले जन्म मोही बिटिया ना कीजो, इसकी लेखिका है उर्दू लेखिका कुर्तुल कुर्तल एन हैदर। नोट है, Ugc द्वारा पूछे गए इस प्रश्न में कोई विकल्प सही नहीं है। इस प्रश्न के लिए समान अंक प्रदान किए गए हैं, ठीक है। तो Ugc Net में भी क्या है कि यह प्रश्न कैसा रहा है, संदिग्ध रहा है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है अग्निपथ, अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश, अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश किसकी पंक्ति है? तो ध्यान रहे महादेवी वर्मा जी की। महादेवी वर्मा की पंक्ति है दीपमन शीर्षक से। किससे ली गई पंक्ति है? दीपमन शीर्षक से ली गई पंक्ति है अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश, ठीक। अगला प्रश्न है आनंद कादम्बिनी, आनंद कादम्बिनी के संपादक कौन थे? तो ध्यान रहे बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जी संपादक थे आनंद कादम्बिनी के। ठीक है, अठारह सौ इक्यासी में, कहाँ से? अठारह सौ इक्यासी में मिर्जापुर से प्रकाशित होने वाली पत्रिका थी आनंद कादम्बिनी। ठीक है, अठारह सौ इक्यासी, याद रखें, मिर्जापुर। अगला प्रश्न है, गोबर गणेश, गोबर गणेश उपन्यास के लेखक कौन है? तो रमेश चंद्र शाह। रमेश चंद्र शाह जी का उपन्यास है गोबर गणेश। ठीक, अगला प्रश्न, फादर कामिल बुल्के, फादर कामिल बुल्के को हिंदी साहित्य में महत्व दिए जाने का क्या कारण है? तो ध्यान रहे, यह कोश निर्माण करने वाले थे, रामकथा लेखन भी किया था और तुलसी साहित्य के विशेषज्ञ भी रहे हैं। तो ध्यान रहे, कोश निर्माण, रामकथा लेखन तथा तुलसी साहित्य के विशेषज्ञ होने के कारण फादर कामिल बुल्के को हिंदी साहित्य में महत्व दिया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, आत्माराम की टेंटे, आत्माराम की टेंटे निबंध में आत्माराम के प्रतीक कौन है? तो बाल मुकुंद गुप्त। बाल मुकुंद गुप्त आत्माराम के प्रतीक हैं, किसमें? आत्माराम की टेंटे निबंध में। ठीक है, याद रखें बाल मुकुंद गुप्त। ठीक, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, प्रकाशन के अनुसार इन आलोचना ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें आलोचना ग्रंथों पर। ठीक है, सबसे पहले हिंदी नवरत्न उन्नीस सौ दस ईस्वी, फिर है प्रेमचंद और उनका युग उन्नीस सौ बावन ईस्वी, फिर है हिंदी साहित्य के अस्सी वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, फिर है छायावाद उन्नीस सौ पचपन ईस्वी। ठीक है, ध्यान रखें, हिंदी नवरत्न उन्नीस सौ दस ईस्वी, फिर है प्रेमचंद और उनका युग उन्नीस सौ बावन ईस्वी, फिर है हिंदी साहित्य के अस्सी वर्ष। ये रचना बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। ठीक है, तो इसको तो याद कर लें दोस्तों, और लेखक भी। ठीक, मेरे रामबाण संकलन के अंतर्गत आलोचना से संबंधित, आलोचना ग्रंथों से संबंधित वीडियो हैं, अगर आपके पास समय हो तो आप उसे जरूर देख लेना। ठीक है, ध्यान दें, इसका समय है दोस्तों उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, फिर है छायावाद उन्नीस सौ पचपन ईस्वी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, ये सही अनुक्रम है। अगला प्रश्न है, जन्म के आधार पर, किसके जन्म के आधार पर निबंधकारों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले निबंधकार डॉक्टर संपूर्णानंद, डॉक्टर संपूर्णानंद, क्या समय है इनका? अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी। फिर है रामवृक्ष बेनीपुरी, रामवृक्ष बेनीपुरी, इनका समय है अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी। ठीक है, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी। फिर है वासुदेव शरण अग्रवाल, वासुदेव शरण अग्रवाल, इनका समय है उन्नीस सौ चार से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, उन्नीस सौ चार से छियासठ यानी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी। फिर है भगवत शरण उपाध्याय, भगवत शरण उपाध्याय, इनका समय है दोस्तों उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। तो कौन कौन? सबसे पहले डॉक्टर संपूर्णानंद अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी। फिर है रामवृक्ष बेनीपुरी अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी। फिर है वासुदेव शरण अग्रवाल उन्नीस सौ चार से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी। फिर है भगवत शरण उपाध्याय उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ बयासी ईस्वी। याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के आधार पर उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें। सबसे पहले रुकोगी नहीं राधिका, रुकोगी नहीं राधिका, ठीक है, कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, नाइनटीन सिक्सटी सेवन ईस्वी। फिर है आपका बंटी, आपका बंटी उपन्यास कब आया? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। फिर है सूरजमुखी अंधेरे के, सूरजमुखी अंधेरे के कब आया ये? तो ये उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है चित्त कोबरा, चित्त कोबरा, ठीक है, ये कब आया? उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी में। तो ध्यान रखेंगे ये सभी उपन्यास किसके हैं? महिला रचनाकारों के हैं, ठीक है। तो एक बार आप मेरे जो उपन्यासों की वीडियो है रामबाण संकलन के अंतर्गत, उसमें जो लास्ट की वीडियोस हैं, ठीक है, उसी क्रम में, ठीक, तो आप उन्हें देख लें, उसमें आपको महिला रचनाकार एवं उनकी सभी रचनाएं मिल जाएंगी। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। तो गौर करें, सबसे पहले रुकोगी नहीं राधिका उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, आपका बंटी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, सूरजमुखी अंधेरे के उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, फिर है चित्त कोबरा, ठीक है, किसका है? मृदुला गर्ग का, उन्नीस सौ पिचहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, प्रसाद के नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? तो ध्यान दें प्रसाद जी के नाटकों पर। सबसे पहले राज्यश्री, जिसका समय है उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी। फिर है नाटक विशाख उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी। फिर है इनका नाटक अजात शत्रु उन्नीस सौ बाईस ईस्वी। फिर है नाटक स्कंदगुप्त उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी। ठीक है, तो सबसे पहले कौन सा? राज्यश्री उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी, विशाख उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी, अजातशत्रु उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, फिर है स्कंदगुप्त उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी। ये प्रसाद के नाटकों का सही अनुक्रम है। अगला प्रश्न है जैनेन्द्र कुमार। जैनेन्द्र कुमार जी के उपन्यासों का सही अनुक्रम बताना है। तो जरा ध्यान दें, जैनेन्द्र का उपन्यास सुनीता कब आया? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी। फिर है इनका उपन्यास त्याग पत्र कब आया? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी, त्याग पत्र उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी। फिर है दोस्तों इनकी इनका उपन्यास कल्याणी उन्नीस सौ चालीस ईस्वी, कल्याणी उन्नीस सौ चालीस ईस्वी। फिर है दोस्तों इनका उपन्यास सुखदा कब आया? उन्नीस सौ बावन ईस्वी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी। तो जैनेन्द्र कुमार के उपन्यास हैं सुनीता उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतालीस सॉरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी, तीन साल बाद आया, जिसकी पात्र हैं मृणाल, ठीक है। फिर है इनका उपन्यास कल्याणी उन्नीस सौ चालीस ईस्वी। फिर है इनका उपन्यास सुखदा उन्नीस सौ बावन ईस्वी। ध्यान रखना, जैनेन्द्र के ज़्यादातर जो उपन्यास हैं वह सभी स्त्री पात्रों के नाम पर ही उपन्यास हैं, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, काल के अनुसार आचार्यों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले ये देखना, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है ये, जरा ध्यान दें। सबसे पहले आचार्य भामे, ठीक है, इनसे पहले भी हुए हैं लेकिन यहाँ प्रश्न के अनुसार अभी हम चलेंगे। तो आचार्य भामे, इनका समय है छठी शताब्दी, छठी शताब्दी, ठीक है। फिर है आचार्य दंडी, आचार्य दंडी, ठीक है, इनका समय है सातवीं शताब्दी, सातवीं शताब्दी, ठीक है। फिर है आचार्य आनंद वर्धन, आनंद वर्धन, ठीक है, तो ध्यान रखें इनका समय है नवीं शताब्दी के मध्य, नवीं शताब्दी के मध्य, ठीक। फिर है दोस्तों अभिनव गुप्त जी, अभिनव गुप्त जी का समय है दसवीं शताब्दी के अंत एवं ग्यारहवीं शताब्दी के शुरू में, दसवीं शताब्दी के अंत एवं ग्यारहवीं शताब्दी के शुरू में। तो ध्यान रहे, आचार्य भामे छठवीं शताब्दी, आचार्य दंडी सातवीं शताब्दी, आनंदवर्धन आचार्य नवीं शताब्दी के मध्य। फिर है आचार्य अभिनव गुप्त जी दसवीं शताब्दी के अंत एवं ग्यारहवीं शताब्दी के शुरू में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये अनुक्रम है, ठीक है।
अगर आप ध्यान दें तो विषम संख्याओं का क्रम भी बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से सातवीं, नौवीं, ठीक है, फिर ये दसवीं, ग्यारहवीं, इसको ऐसे समझ लें, ठीक। खैर इतना ना जाए डिटेल में, गणित नहीं पढ़ रहे हैं हम, हिंदी ही पढ़ रहे हैं। आप वीडियो को रिपीट करके देख लें या स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, उससे भी काफ़ी आप समझ लेंगे, ठीक है। पहले आचार्य भरत मुनि हैं, अंतिम है जगन्नाथ, ठीक है, ये दो तो याद रखने ही है। सत्रहवें हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर, ठीक है, अंतिम भी, ठीक। और छठवीं के याद कर लें, छठवीं भामे, ठीक है, चौदहवीं शताब्दी के हो गए आपके विश्वनाथ, ठीक। और आनंद वर्धन वर्धन हो गए आपके नौवीं के, ठीक। तो कुछ इस तरह से मुख्य मुख्य जो हैं उनको याद कर लें, ठीक। और अगर आप फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा तो आप एक बार मेरे रामबाण संकलन के अंतर्गत जो अंतिम वीडियो है उसको देख लें, ठीक है, आपको क्रम से चीजें मिल जाएंगी। ध्यान दें, अगला प्रश्न है, क्या है? चरण में वर्णों की संख्या, चरण में वर्णों की संख्या कम से अधिक, कम से अधिक के आधार पर वार्णिक छंदों का सही अनुक्रम क्या है? तो वार्णिक छंदों का सही अनुक्रम पूछा है, तो ध्यान रखें छंद कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? वार्णिक छंद और मात्रिक छंद, ठीक है। तो यहाँ वार्णिक की बात हो रही है जिसमें केवल वर्णों की गिनती की जाती है और मात्रिक छंद में मात्राओं की गिनती की जाती है, ठीक। तो जरा ध्यान दें वार्णिक छंदों पर, कौन सी है? सबसे पहले है छंद इंद्र वज्रा। इंद्र वज्रा, इसमें ग्यारह वर्ण होते हैं, प्रत्येक पंक्ति में ध्यान दें ग्यारह वर्ण होते हैं। और वसंत तिलका, वसंत तिलका में चौदह वर्ण होते हैं, कितने? चौदह वर्ण। फिर है मंदाक्रांता, मंदाक्रांता में कितने वर्ण होते हैं? सत्रह वर्ण होते हैं, सत्रह वर्ण। फिर है शार्दुल विक्रीडित, शार्दुल विक्रीडित, इसमें कितने वर्ण होते हैं? तो उन्नीस वर्ण होते हैं, उन्नीस वर्ण। ध्यान दें, इंद्रवज्रा ग्यारह वर्ण, वसंत तिलका चौदह वर्ण, मंदाक्रांता सत्रह वर्ण, शार्दुल विक्रीडित उन्नीस वर्ण, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दें, Aadikaal के रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले हैं सरहेपा, जिनका समय है सात सौ उनहत्तर ईस्वी, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन ने सरहेपा का समय माना है सात सौ उनहत्तर ईस्वी, ठीक। फिर है गोरखनाथ जी, तो गोरखनाथ जी का समय है आठ सौ पैंतालीस ईस्वी। फिर है अमीर खुसरो, अमीर खुसरो का समय है बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी। फिर है विद्यापति, विद्यापति का समय है तेरह सौ पचास से तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी, यानी यानी चौदहवीं शताब्दी, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे विद्यापति Aadikaal में अंतिम तौर पर आते हैं, ठीक है, कवि के रूप में। तो ध्यान दें, सबसे पहले हो गए यहाँ पर सरहपा, Aadikaal के रचनाकारों की बात हो रही है दोस्तों, तो ध्यान दें सरहपा सात सौ उनहत्तर ईस्वी, गोरखनाथ आठ सौ पैंतालीस ईस्वी, अमीर खुसरो बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी, फिर है विद्यापति तेरह सौ पचास से तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, स्थापना के आधार पर हिंदी संस्थानों का सही अनुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें, हिंदी संस्थानों का अनुक्रम देखते हैं। सबसे पहले काशी नागरी प्रचारिणी सभा, काशी नागरी प्रचारिणी सभा क्या है? इसका समय अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, ठीक है, काशी नागरी प्रचारिणी सभा। फिर है हिंदी साहित्य सम्मेलन, हिंदी साहित्य सम्मेलन जो कि कहाँ हुआ था? प्रयाग में। कब हुआ था? उन्नीस सौ दस ईस्वी में, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दें। प्रयाग सम्मेलन कब हुआ? तो ध्यान दें, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग में उन्नीस सौ दस ईस्वी में हुआ। फिर है राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा, वर्धा कहाँ है? पुणे, यानी महाराष्ट्र के पास, ठीक है, महाराष्ट्र में। ध्यान दें तो जिसका संबंध महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से भी है, ठीक है। तो ध्यान दें, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा कब आई? उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी, ठीक है। और इसी वर्ष प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना भी हुई थी लखनऊ में, जिसके अध्यक्ष थे प्रेमचंद, ठीक। फिर है साहित्य एकेडमी, ये कहाँ है? दिल्ली में। साहित्य एकेडमी दिल्ली में है और कब इस कब आई? तो यह स्थापित हुई उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। तो ध्यान दे दोस्तों, सबसे पहले काशी नागरी प्रचारिणी सभा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, फिर हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग में उन्नीस सौ दस ईस्वी, फिर है राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी, फिर है साहित्य एकेडमी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दें, जन्म के आधार पर कवियों का सही अनुक्रम क्या है? तो जन्म के आधार पर कवियों का सही अनुक्रम, सबसे पहले कुंभनदास, इनका समय है चौदह सौ अड़सठ से पंद्रह सौ बयासी ईस्वी। फिर है सूरदास जी, सूरदास का समय है चौदह सौ चौदह सौ अड़सठ से पंद्रह सौ तिरसठ यानी पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी। फिर है परमानंद दास जी, इनका समय क्या है? चौदह सौ तिरानवे से पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी। फिर है कृष्ण दास जी, इनका समय है चौदह सौ पचानवे ईस्वी, ठीक है। तो ध्यान रहे, कुंभन दास जिनका समय है चौदह सौ अड़सठ से पंद्रह सौ बयासी ईस्वी, फिर है सूरदास चौदह सौ अठहत्तर से पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी। फिर है परमानंद दास चौदह सौ तिरानवे से पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी। फिर है कृष्णा दास चौदह सौ पिचानवे ईस्वी। याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, गौर करेंगे, सही सुमेलित प्रश्न है। यहाँ भाषा रूप दिए गए हैं और उनके प्रयोक्ता, तो जरा ध्यान दे दोस्तों। सबसे पहले भाषा रूप, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है, गौर करेंगे। दक्षिणी, दक्षिणी भाषा के प्रयोक्ता कौन है? तो कुतुब शाह, ठीक है, कुतुब शाह। फिर है कौशली, ठीक है, अवध को कौशल भी कहा जाता था पहले, ठीक, तो ध्यान रखेंगे कौशली, ठीक है, जिसके प्रयोक्ता है दामोदर पंडित। कौन? दामोदर पंडित। फिर है ब्रज बुली, ब्रज बुली, इसके प्रयोक्ता हैं शंकर देव अवतरे, शंकर देव अवतरे। फिर है संधा भाषा, ठीक है, या साध्य भाषा, ठीक है, संधा भाषा को साध्य भाषा भी कहते हैं। और इसके प्रयोक्ता कौन है? तो सरहपा, सरहपाद लिखा हो या सरहपा लिखा हो, बात एक ही है, यानी आचार्य, ठीक है। तो गौर करें, कुतुब शाह प्रयोक्ता थे किसके? दक्षिणी भाषा के। दामोदर पंडित प्रयोक्ता थे कौशली भाषा रूप के। शंकर देव अवतरे ये प्रयोक्ता थे किसके? ब्रजबुली भाषा रूप के। फिर सरहपाद, इन ये प्रयोक्ता थे किसके? संधा भाषा के, ठीक है। तो ध्यान रखें, सिद्धोनाथों की भाषा थी संधा भाषा, ठीक है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सही सुमेलित प्रश्न, ध्यान दें, इतिहास ग्रंथ है और लेखक हैं, तो जरा गौर करेंगे। सबसे पहले इतिहास ग्रंथ Hindi sahitya का अतीत, इसके लेखक कौन है? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, ठीक है। अतीत से किसका संबंध है? विश्व का संबंध है। अतीत से किसका संबंध है? विश्व से संबंध है। तो ध्यान रखें, Hindi sahitya का इतिहास विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। दोस्तों एक और आचार्य हैं विश्वनाथ तिवारी, ठीक है। तो ये दो व्यक्ति अलग अलग हैं। यहाँ पर जो बात हो रही है वह मिश्र जी की बात हो रही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला अगला इतिहास ग्रंथ है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, तो कौन है इसके लेखक? रामस्वरूप चतुर्वेदी, रामस्वरूप चतुर्वेदी। क्योंकि राम के हृदय में संवेदना का ही विकास हुआ था, इसीलिए रामस्वरूप चतुर्वेदी जी इसके लेखक हैं। किसके? हिंदी साहित्य और संवेदना के विकास के, ठीक। अगली अगला इतिहास ग्रंथ है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। कौन सा? वैज्ञानिक इतिहास, ठीक है। तो गणपति गणपति चंद्र गुप्त, गणपति चंद्र गुप्त ठीक है, इनके नाम से ट्रिक निकालो। गणपति चंद्रगुप्त यानी कि गणित के विशेषज्ञ तो थे ही थे, साथ में वैज्ञानिक विशेषज्ञ भी थे, ऐसा मान ले, ट्रिक है ये सिर्फ। ठीक है, तो गणपति गणित, गणपति गणित एक जैसे नाम लग रहे हैं। ठीक है, तो जहां गणित यानी विज्ञान और तर्क, तो वैज्ञानिक इतिहास। ठीक है, Hindi Sahitya का वैज्ञानिक इतिहास गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा। अगला प्रश्न है, अगला इतिहास ग्रंथ है, ध्यान दें, गौर करें दोस्तों। अगला इतिहास ग्रंथ Hindi Sahitya का आलोचनात्मक इतिहास। Hindi Sahitya का आलोचनात्मक इतिहास किसका है? राम कुमार वर्मा का है। राम कुमार वर्मा जी का है आलोचनात्मक इतिहास। तो ये शब्द याद रखेंगे, आलोचनात्मक, वैज्ञानिक, संवेदना, अतीत। ठीक है, इस तरह से जोड़ करके आप याद करें, आपको बहुत ही कम समय में याद हो जाएगा। ठीक, तो याद रखें Hindi Sahitya का अतीत विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी। ठीक, Hindi Sahitya और संवेदना का विकास रामस्वरूप चतुर्वेदी जी। Hindi Sahitya का वैज्ञानिक इतिहास गणपति चंद्रगुप्त जी। Hindi Sahitya का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है सही सुमेलित प्रश्न, ध्यान दें, रचना है और कवि है। तो सबसे पहले रचना बीजक किसकी है? कबीर की रचना है बीजक। फिर है रचना अखरावट किसकी है? जायसी की रचना है अखरावट। ठीक है, तो अखरा, अखरा यानी अखर, अखर यानी अक्षर। ठीक है, तो अक्षरों को लेकर ये चौपाई रची गई है इसमें। ठीक है, तो अखरावट याद रखना, अखर यानी अक्षर, अक्षर को आधार बनाकर इसमें चौपाई युक्त दोहे कहे हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना जायसी की रचना है अखरावट। ठीक है, अखरावट, आखिरी कलाम, ये सब। ठीक, अगला प्रश्न है भक्तमाल। भक्तमाल किसकी रचना है? नाभादास की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है भक्तमाल। अगला प्रश्न है श्याम सगाई। श्याम सगाई मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा ले इस पर। ठीक है, श्याम सगाई किसकी रचना है? नंददास की रचना है श्याम सगाई। ठीक है, और नंददास की एक रचना और है भंवर गीत। ठीक है, भ्रमर गीत नहीं है, भंवर गीत। ठीक, याद रखें। तो यहाँ पर क्या है प्रश्न, गौर करें। कबीर दास जी की रचना है बीजक, जायसी की रचना है अखरावट, नाभादास की रचना है भक्तमाल, फिर है नंददास, इनकी रचना है श्याम सगाई। ध्यान रखें।
अगला प्रश्न है, ध्यान दें, सही सुमेलित है, रचनाएं हैं और कवि हैं। तो सबसे पहले रचना छत्रसाल दशक। छत्रसाल दशक किसकी है? कवि भूषण की रचना है। ठीक है, ये दरबार में थे महाराज शिवाजी के और छत्रसाल के, तो उन्हीं के नाम से रचनाएं भी की हैं। ठीक है, जैसे शिवा बावनी इनकी एक अन्य रचना है, तो ध्यान रखें भूषण की रचना है, तो ये नाम मिलते ही आप तुरंत भूषण टिक करके आ जाना। फिर है रचना कवि कुल कल्पतरु। कवि कुल कल्पतरु किसकी रचना है? चिंतामणि की रचना है। चिंतामणि की रचना है कवि कुल कल्पतरु। फिर है रचना भावविलास। भावविलास किसकी रचना है? देव कवि की रचना है। किसकी? देव कवि की रचना है भावविलास। ठीक है, भावविलास, भवानी विलास, तो ध्यान रखें। अगला अगली रचना है इश्क लता। इश्क लता किसकी रचना है? घनानंद की रचना है इश्क लता। सेम इसी तरह की एक रचना है इश्क नामा। इश्क नामा वो किसकी है? तो ध्यान रहे बोधा की रचना है इश्क नामा, जबकि इश्क लता किसकी है? घनानंद की रचना है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। जरा एक बार फिर से सुने, गौर करें। कवि भूषण की रचना है छत्रसाल दशक। ठीक है, फिर है चिंतामणि, इनकी रचना है कवि कुल कल्पतरु। फिर है आचार्य देव यानी कवि देव, इनकी रचना भावविलास भवानी विलास। ठीक, फिर है घनानंद, इनकी रचना है इश्क लता, याद रखें। और घनानंद की प्रेयसी का नाम क्या था? तो सुजान था। ठीक है, और बोधा की प्रेयसी का क्या नाम था? सुभान था। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ज्यादा इनकी चीजें कॉमन है। ठीक है, लेकिन बस जरा सा हेर फेर का अंतर है, तो कंफ्यूज नहीं रहना है, चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर करके चलो। ठीक, अगला प्रश्न है, सही सुमेलित प्रश्न है, ध्यान दें, काव्य छंद और उनके प्रयोक्ता। तो ध्यान दें, सोनेट, सोनेट काव्य छंद जिसके प्रयोक्ता है त्रिलोचन। कौन? त्रिलोचन। फिर है हाइकू, हाइकू काव्य छंद के प्रयोक्ता है अज्ञेय। कौन? अज्ञेय। फिर है सवैया काव्य छंद जिसके प्रयोक्ता है गया प्रसाद शुक्ल सनेही। गया प्रसाद शुक्ल सनेही। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, इसको ध्यान से सुनना। ठीक, फिर है कवित्त छंद जिसके प्रयोक्ता है कौन? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो ध्यान रहे त्रिलोचन जिनकी रचना है, सॉरी जिन्होंने प्रयोग किया है किसका? काव्य छंद का, काव्य छंद सोनेट का। अज्ञेय ने हाइकू काव्य छंद का प्रयोग किया है। फिर है गया प्रसाद शुक्ल सनेही जी, इन्होंने सवैया काव्य छंद का प्रयोग किया है। फिर है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओज जी, इन्होंने कवित छंद कवित काव्य छंद का प्रयोग किया है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, ध्यान दें, सही सुमेलित प्रश्न है, काव्य पंक्तियां हैं दोस्तों और कवि हैं। तो जरा ध्यान दें, काव्य पंक्ति क्या है? चिर सजग आंखें उन्हीं दी, आज कैसा व्यस्त बाना। चिर सजग आंखें उन्हीं दी, आज कैसा व्यस्त बाना। तो ये कवि किसकी है ये? तो ये कवित्री महादेवी वर्मा जी की पंक्ति है, चिर सजग आंखें उन्हीं दी, आज कैसा व्यस्त बाना। ठीक है, तो आंखें उन्हीं दी शब्द याद रखें। ठीक, फिर है पंक्ति बी, क्या? रूपोद्यान प्रफुल्ल प्राय कलिका राकेंदु बिम बान्ना। बिम बान्ना क्या है? रूपोद्यान प्रफुल्ल प्राय कलिका राकेंदु बिम्बान्ना। किसकी पंक्ति है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की। फिर है पंक्ति सी, क्या? वेदने तू भी भली बनी। वेदने तू भी भली बनी किसकी पंक्ति है? तो ध्यान रहे मैथिली शरण गुप्त जी की, मैथिली शरण गुप्त जी की पंक्ति है। ठीक है, अगली पंक्ति देखते हैं, गौर करें दोस्तों। पंक्ति है सुर में रम्य रस राशि रंजिते। सुर में रम्य रस राशि रंजिते किसकी है ये? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। महावीर।